रात के साढ़े ग्यारह बज रहा है। यहाँ का होल्डर जो है ना निकल गया है, तो अब ये लगेगा तभी मैं यहाँ का कर्टन लगवाऊंगी। <laughs> आपको बाहर का बता दूँ, ये देखिए पूरा अंधेरा है बाहर क्योंकि रात है, तो यहाँ से दिखाई नहीं देगा क्योंकि यहाँ पर है ना नेट लगी हुई है, नेट तो लगा दी थी वरना मच्छर आ जाएंगे घर में, मच्छर और हमारा खून चूसेंगे। एक चीज़ और बताती हूँ मैं आपको, टन टन, ये देखिए, ये है मेरा ग्रीन टी, ये है लिप्टन ग्रीन टी। टेस्ट बहुत अच्छा है इसका, हनी एंड लेमन फ्लेवर वाली। पिछले कुछ दिनों में गर्म पानी में कॉफ़ी ऐड करके, फिर कुछ दिन मैंने गर्म पानी में नींबू ऐड करके पिया, लेकिन अभी मैंने कुछ दिन हो गए उसे बंद किए हुए और अभी मैं ये चालू कर दी। ये ना मैं पहला बहुत पहला पीती थी ये लिप्टन ग्रीन टी, लेकिन अब दोबारा से मैंने स्टार्ट कर लिया। तो चलिए बैठ के पीते हैं। इसको मैं ऐसे ही रखूँगी, पानी गर्म है और थोड़ा गर्म गर्म रहा तो ही पीना मेरे ख्याल से बेस्ट है। बहुत गर्म भी नहीं पीना चाहिए वरना गले में चटका लग जाएगा। मैंने पूरी पी ली है और अभी इसको रख देते हैं किचन में। थोड़ा अंधेरा लग रहा होगा वीडियो में क्योंकि लाइट्स ऑफ है और बच्चे लोग मेरे सो गए हैं। चलिए बेडरूम में चलते हैं। दोनों भी सो गए हैं बेड पे, एसी ऑन है, मैं भी जाऊंगी अंदर और आपसे मिलूंगी सुबह।
अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसी हैं आप सब? तो ना अभी फ़जर की नमाज़ का टाइम था और मैंने वज़ू बना ली और अभी ना साढ़े छः का टाइमिंग था। वैसे मेरी जो वॉच लगी हुई है ना वॉल पे, उस पर पौने सात बज रहा है, लेकिन मेरी घड़ी दस मिनट आगे है। तो पहला नमाज़ अदा कर लेती हूँ, उसके बाद कुरान पाक की तिलावत करूँगी। वैसे तो ये हमारे डेली का काम है, काम नहीं बोलूँगी, ये तो फ़र्ज़ है हम मुसलमानों पे। कलाम पाक की तिलावत ना डेली करनी चाहिए। मैं तो कहती हूँ ना कि देखिए बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो डेली का सुबह सुबह में कलाम पाक नहीं खोलते या फिर बोलूँ नहीं पढ़ते, ऐसे बहुत कम लोग होंगे। तो मैं उन्हीं कम लोगों को कहना चाहूँगी कि आप भी जो है ना डेली का कलाम पाक को पढ़ना स्टार्ट कर लें। सच में अगर आप इस चीज़ को अगर आप डेली का पढ़ेंगे, दिल से लगाएंगे, तो आपका दिल दिमाग सब शांत रहेगा और घर में भी बहुत सुकून रहेगा। और दिल तो सुकून पाएगा ही अपना, लेकिन घर में खुशहाली खुशहाली रहेंगी और सुकून की तो कोई बात ही नहीं रहेगी। मतलब इतना सुकून कि क्या ही बताऊँ। तो बस मैं बालकनी में खड़ी थी और चिड़िया जो है ना अपनी रिज़्क की तलाश में जा रही थी और मुझे उन्हें देखना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। सुबह सुबह इतनी खामोशी होती है ना कि क्या बताऊँ, बहुत ही अच्छा बाहर का मंज़र भी होता है और घर में भी बहुत शांति होती है। तो अब आ जाते हैं किचन में, आई मीन मैं आ चुकी हूँ और यहाँ पर मैंने ग्रीन टी निकाली है पीने के लिए।
डेली का मॉर्निंग में ग्रीन टी पीती हूँ मैं और बस मैंने ना ये सामान रात में ऑर्डर की थी, लेकिन इसको मैंने ऐसे ही रख दिया था। सोचा कि मैं सुबह में जो है ना रिफ़िल कर दूँगी, सब सामान ही जो है ना जाके वहाँ रख दूँगी। तो बस कचरा मैंने जो कुछ भी था निकाल लिया और अभी डस्टबिन में बाहर रख दूँगी, क्योंकि हमारे यहाँ जो है ना फ्लैट में आई मीन बिल्डिंग में सुबह सुबह ही जो है ना कचरे वाला आ जाता है, इसलिए डस्टबिन मुझे बाहर रखनी होती है। और मेरी बेटी जो है ना स्कूल जाती है सारा, उसका स्कूल टाइम अभी होगा मतलब कि उसकी स्कूल कुछ आठ बजे की होती है सुबह की, लेकिन मेरे को जो है ना उसको सवा सात को ही उठा देना पड़ता है मतलब कि आधा घंटा, पौना घंटा पहले ही मैं उठा देती हूँ। क्या है ना कि आजकल मौसम, क्लाइमेट जो है ना ठंडा है और इस टाइम पे ना बच्चे और ज़्यादा सोते हैं और बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है कि उनकी नींद ख़राब करूँ करके मैं। तो मैं क्या करती हूँ ना कि थोड़ी देर उसको और सोने देती हूँ मतलब कि उसकी ज़रूरत के हिसाब से और थोड़ा सोने देती हूँ, फिर उसको फटाक से उठा लेती हूँ कि सारा उठ जा बेटा, अब मत सो, अब टाइम हो रहा है करके। तो बस मैंने ना रात में बर्तन वॉश किए थे और सोचा कि मैं इनको मैनेज कर दूँ। और बस अभी यहाँ पर बच्चों की टिफ़िन निकाली है, ज़ोहान और सारा दोनों भी जाते हैं स्कूल में, लेकिन ज़ोहान जो है ना बाद में जाता है, जैसा कि मैंने पहली वीडियोस में आपसे शेयर भी किया हुआ है कि मेरी बड़ी बेटी जो है सारा, उसकी स्कूल पहले होती है और उसके कुछ टाइम बाद ज़ोहान जाता है। तो चलिए यहाँ पर ग्रीन टी जो है मैं बैठकर पीऊँगी और बच्चों का यूनिफॉर्म भी निकाला है मैंने, उनको मैं प्रेस कर दूँगी और प्रेस करके ही जो है ना बच्चों को यूनिफॉर्म मैं पहनाती हूँ। हाँ डेली का नहीं करती हूँ, लेकिन जिस दिन मुझे ऐसा लगा कि प्रेस करने की ज़रूरत है यूनिफॉर्म पे तो कर लेती हूँ। और यहाँ पर मेरी बेटी को मैंने ब्रश दिया, पहला तो मैंने उसके बाल बनाए, उसके बाद उसको ब्रश करने के लिए दिया हुआ है। और ना यहाँ पर मैं आलू बॉईल कर रही हूँ, आज मैं बनाऊँगी आलू के पराठे। और ये देखिए मैंने ना ये अभी जस्ट मंगाया बाहर से इडली एंड मेंदू वड़ा। तो मैं इडली मेंदू वड़ा घर में बनाती हूँ, लेकिन आज जो है ना मैंने नहीं बनाई। मेरी बेटी का दिल कर रहा था कि मम्मी मेरे को इडली मेंदू वड़ा खाना है। तो फिर मैंने क्या किया कि हमारे बाजू में ही ना एक शॉप है नीचे, बिल्डिंग के नीचे मतलब, तो फिर वहाँ से मैंने क्या किया कि फ़टाफट कॉल कर दिया एक, और फिर वो अंकल ने लाकर पार्सल दे दिए मुझे। तो मेरी बेटी जो है ना आज नाश्ते में ये खाएगी और बोलती कि मम्मी मैं साथ में भी यही लेकर जाऊँगी। तो मैं बोली कोई बात नहीं बेटा लेके जाना, वैसे भी मैंने ज़्यादा मंगाया है। अच्छा यहाँ पर देखिए मैंने tiffin box and water bag मेरी बेटी को दे दिया है और अभी ये जाएगी स्कूल। और ये नोटबुक मैं उसे दे रही थी कि सारा इसको हाथ में ही रख, बैग में नहीं रखना, क्योंकि ये उसकी फ्रेंड की है, उसको देनी है, इसलिए मैंने हाथ में रखा उसको। और फिर वो जाके मैं बोली कि दे देना। गलती से क्या ना कि वो सारा के बैग में आ गई थी, तो सोचा कि तू ना इसको हाथ में रख तो फिर देखो याद रहेगा कि जैसी तू स्कूल पहुंच जाएगी वैसी तू दे पाएगी इसको।
चलिए मैंने आलू छील तो लिए हैं, मतलब कि आलू के कवर निकाल लिए और यहाँ पर मैंने गेहूं का आटा लिया है। जैसा कि मैंने बोला है कि मैं आलू के पराठे बना रही हूँ और इसके डैडी को ना आलू के पराठे कैसे पसंद है पता है, मैं बताती हूँ आपको। <laughs> उनको ना अलग से स्टफिंग बनाओ आलू की, फिर वो रोटी में भर के बेलो, वैसा उनको नहीं पसंद है। उनको कैसा पसंद है मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर सारी चॉपिंग कर लेते हैं पहला। तो मैंने लिया था हरा धनिया, प्याज, हरी मिर्ची ले ली है, गेहूं का आटा, इसमें लाल मिर्ची, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, ज़ीरा, कसूरी मेथी, ये सब चीज़ें इसमें ऐड कर लिए मैंने। और आलू देखिए, आलू की क्वांटिटी मैंने सेम लिए, जितना मैंने आटा लिया था उतने ही आलू लिए, क्योंकि आलू के पराठे में आलू होनी चाहिए। और नमक डाल दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग। और पराठे जो है ना मेरे आलू की, ये थोड़े से स्पाइसी होते हैं तो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। थोड़ा सा कुकिंग ऑयल भी डाला था मैंने मिक्स करते वक्त आटा और आलू को। ये देखिए डो तैयार हो गया आलू के पराठे का। और इस तरह के आलू के पराठे उनको पसंद है। अलग से स्टफिंग भर के बनाऊँ ना तो वो उनको बहुत हैवी लगते हैं, मतलब कि एक खाओ ना तो दूसरा खाने को दिल नहीं करता है। इस तरह से बनाऊँगी ना तो बहुत लाइट बनते हैं और बंदा जो है ना दो से तीन खा ले। अच्छा, हमारे वहाँ है ना आलू के पराठे के साथ जो है ना पुदीने की चटनी खाते हैं, बहुत अच्छी लगती है। कभी कभार दही भी खाते हैं, लेकिन ना मौसम हमारे यहाँ का जो है ना ठंडा है तो दही खाने का उतना दिल नहीं करता है अभी। तो फिर मैंने क्या किया कि इसके साथ जो है ना पुदीने की चटनी बना ली। और ये देखिए यहाँ पर मैंने पराठे भी बना लिए। अच्छा, एक बात और कहना चाहूँगी कि अगर घर में सुख शांति अगर रखना चाहते हो ना तो अल्लाह को हर रोज़ याद किया करें। अल्लाह को दिल में बसा ले, अपने यादों में रख ले, दिन रात अल्लाह का ज़िक्र करे और चलते फिरते अस्तगफिरुल्लाह ज़रूर पढ़ा करें। इसके अलावा या सलामू या सलामू भी ज़रूर से पढ़ा करें। इससे क्या कि जो भी मुसीबतें आने वाली होगी हम पे तो वो टल जाएगी और अल्लाह हमें उस मुसीबत से सलामत रखेगा फिर। तो यहाँ पर देखिए मेरी क्लीनिंग भी चालू थी, नाश्ता वो करके हो चुका था और मैंने आज अपना ये डाइनिंग टेबल जो है ना हटाया है यहाँ से, इसकी सेटिंग मैं चेंज कर रही हूँ। और सेटिंग के साथ साथ जो है ना इसकी डीप क्लीनिंग भी हो रही है। वैसे तो मैं सामने सामने से तो देखे डेली की डस्टिंग करती हूँ डाइनिंग टेबल की, और लेकिन जब इसकी क्लीनिंग होती है यानी कि डीप क्लीनिंग, तो फिर इसको पूरा मुझे मतलब कि you know इसके चेयर और जो टेबल है इसको सबको जो है ना उसकी स्पेस से जगह से मुझे हटाना होता है और फिर इसको बहुत अच्छे से क्लीन करना होता है, क्योंकि ना नीचे साइड जो है ना ऐसे स्पाइडर यानी कि जाले वाले लग जाते तो अच्छे नहीं लगते। तो फिर यहाँ पर मैंने इसकी डीप क्लीनिंग कर दी है और चेयर भी जो है ना अच्छे से झटक दी है क्योंकि ना इस पर डस्ट होती है। और सेटिंग भी मैंने इसकी चेंज कर ली। पहला मैंने ना ये डाइनिंग टेबल आड़ा रखी थी मिरर वाली साइड और अभी मैंने खड़ा रख दी है। थोड़ा सा सामने सामने का मैंने अपने हॉल का लिविंग रूम का डोर भी अच्छे से क्लीन किया। उसके बाद मैंने सामने सामने से जो है ना घर की झाड़ू लगा ली। और व्लॉग भी यहीं तक था। I hope कि ये व्लॉग आपको शायद थोड़ा अच्छा लगा होगा या फिर कहो कि मेरी एक्सप्लेन की हुई बातें आपको समझ में आई होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।